गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे copyright strike के बारे में। जी हाँ गाइस, तो गाइस कैसा होगा अगर आपको वीडियो अपलोड करने से पहले ही पता चल जाए कि इस वीडियो पे copyright strike आने वाली, इस वीडियो पे copyright claim आने वाला है। जी हाँ गाइस, सो गाइस आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि गाइस इस वीडियो से आप जानेंगे कि आप वीडियो अपलोड करने से पहले ही पता कर लेंगे इस वीडियो पे कॉपीराइट सामग्री है या नहीं है। इस वीडियो मतलब क्या है गाइस, जब आप यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करेंगे तो यूट्यूब उससे पहले ही आपको बता देगा कि इस वीडियो पे कॉपीराइट चीज़ें हैं, इस वीडियो को अपलोड मत करिए। क्या है गाइस, अगर आप फिर भी अपलोड कर देंगे तो copyright strike आ सकती है। सो गाइस ये फीचर्स यूट्यूब का बहुत ही शानदार है गाइस, इसे यूज़ करिए तो इससे क्या है कि आपके चैनल पे कभी भी copyright strike नहीं आएगी। सो गाइस ये फीचर्स कैसे वर्क करता है, आप इसे कैसे यूज़ करेंगे, तो गाइस इस वीडियो में आपको फुल डिटेल्स देने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें आप, वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। सो गाइस अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सो गाइस प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे गाइस, अगर आप यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं तो गाइस आपको डायरेक्टली यूट्यूब से वीडियो अपलोड नहीं करनी है। जी हाँ गाइस, आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउजर का यूज़ करना है वीडियो अपलोड करने के लिए। सो गाइस सिंपली से आप क्रोम ब्राउजर से वीडियो अपलोड करेंगे। चलिए आपको बताते हैं यहाँ पे ये फीचर्स कैसे वर्क करते हैं। सिंपली से यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउजर से वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, तो सिंपली से यहाँ पे वीडियो अपलोड के ऑप्शन पे जाऊँगा, यहाँ पे देख सकते हैं अपलोड वीडियो, सिंपली से इसमें क्लिक करूँगा। तो जैसे मैं इसमें क्लिक करूँगा उसके बाद मेरे सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होगा। यहाँ पे सिलेक्ट फाइल्स पे जाकर के एक वीडियो यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा। मैं यहाँ पे यूट्यूब पे एक वीडियो अपलोड करूँगा। सिंपली से गाइस मैं वो वीडियो यहाँ पे वही वीडियो अपलोड करूँगा जिसमें Copyright claim आएगा। जी हाँ गाइस, मतलब मैं Copyright claim वाला वीडियो यहाँ पे अपलोड करने वाला हूँ। क्या गाइस, इंस्टाग्राम की यहाँ पे एक रील्स है, उसमें एक सॉन्ग्स लगा है, तो सॉन्ग्स पे वैसे भी Copyright claim आ जाता है। तो गाइस देखिए ये फीचर्स काम कैसे करता है, मतलब जैसे मैं ये वीडियो अपलोड करूँगा, जैसे वेरीफिकेशन होगी इस वीडियो की, तो गाइस ये बता देगा, यूट्यूब खुद बता देगा इसमें Copyright claim सामग्री है, तो इस वीडियो को आप अगर अपलोड करना चाहें तो अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो इसे डिलीट कर सकते हैं। तो गाइस अपलोड होने से पहले ये बता देगा, आप इसे पब्लिश नहीं करेंगे उससे पहले ये बता देगा यूट्यूब आपको कि इसमें Copyright claim सामग्री है। चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सिंपली से मैं इस वीडियो को यहाँ पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मेरा वीडियो अपलोड हो रहा है। गाइस देख सकते हैं यहाँ पे अपलोडिंग चालीस परसेंट। तो गाइस सिंपली से क्या है, यहाँ पे वीडियो पहले ही अपलोड हो जाता है, यहाँ पे ये पब्लिश नहीं होगा, ये वीडियो आपका यहाँ पे पूरी तरीके से अपलोड हो जाएगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे एच डी वर्जन वर्जन पे यहाँ पे प्रोसेसिंग होती है, गाइस यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रही है। तो गाइस यहाँ पे पंचानवे परसेंट प्रोसेसिंग हो चुकी है। गाइस सिंपली से यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे ये चेक होगा, वीडियो वेरीफाई होगा कि आपके वीडियो पे कॉपीराइट सामग्री है या नहीं है। तो गाइस फिलहाल अभी यहाँ पे प्रोसेसिंग चले, गाइस देख सकते हैं अब यहाँ पे चेकिंग चल रही है। तो गाइस यहाँ पे ये चेकिंग चल रही है, इसी चेकिंग पे आपको बता देगा कि आपके वीडियो पे कॉपीराइट सामग्री है या नहीं। तो गाइस सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है चेक्स कंप्लीटेड। तो गाइस यहाँ पे लिखा है Copyright claim फाउंड। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं Copyright claim इस वीडियो पे, जैसे मैंने पहले बताया हुआ था कि इस वीडियो पे Copyright claim है। तो गाइस सिंपली जैसे मैं यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर, तो सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स डालनी होती है, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, जैसे आप यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे थंबनेल लगाएंगे तब तक आपका वीडियो यहाँ पे अपलोड हो रहा होता है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे जैसे देखें यहाँ फिर उसके बाद गाइस आपको वीडियो एलिमेंट्स लगाने होते हैं, यहाँ पे आपको अपने वीडियो पे लास्ट में एंड स्क्रीन पे कुछ चीज़ें मतलब वीडियो लगाने होते हैं तो आप लगा सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद गाइस यहाँ पे तीसरे नंबर पे चेक का ऑप्शन आता है। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे रेड कलर का आ रहा है, यहाँ पे वार्निंग आ रही है कि यहाँ पे आपके वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम सामग्री है। तो गाइस सिंपली जैसे यहाँ पे आप टाइटल वगैरह डाल देते हैं, उसके बाद जैसे यहाँ पे नेक्स्ट की बटन पे क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ पे आपको एलिमेंट्स लगाने के लिए आएगा। यहाँ पे गाइस देख सकते हैं, गाइस यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एंड स्क्रीन पे आपको ऐड करने होते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप लगा लेंगे, आप आई बटन पे लगाना चाहें लगा लें। उसके बाद जैसे आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ पे चेक के ऑप्शन पे आ जाएंगे। देख सकते हैं मैं यहाँ पे चेक के ऑप्शन पे आ चुका हूँ। तो गाइस सिंपली से यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कॉपीराइट लिखा हुआ आ रहा है, copyright claim found the copyright owner is allowing you the use the claimed content. तो गाइस क्या है कि इस वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आया है, बट क्या है कि कॉपीराइट क्लेम आया हुआ है। तो गाइस कॉपीराइट क्लेम का जो ऑनर है तो गाइस सुने यहाँ पे ये वीडियो यूज़ करने के लिए परमिशन तो है मेरे पास, लेकिन क्या है कि इस वीडियो पे मतलब जो भी अर्निंग होगी, जो भी ऐड आएंगे वो ऐड वही लगाएगा। इस वीडियो पे जो भी ऐड आएंगे उसकी सारी अर्निंग उसको मिलने वाली है। तो गाइस देख सकते हैं मैंने ये वीडियो अभी पब्लिश नहीं किया हुआ है, यहाँ पे यूट्यूब ने पहले ही मुझे बता दिया है। तो गाइस यहाँ पे अगर आप सी डिटेल्स पे जाएंगे तो गाइस सी डिटेल्स पे चेक कर सकते हैं कि कॉपीराइट क्लेम ये किसने दिया है मुझे, किस चैनल से आया हो। तो गाइस सिंपली से यहाँ पे आप देख सकते हैं, गाइस देख सकते हैं यहाँ पे जी म्यूजिक कंपनी का ये कॉपीराइट क्लेम आया हुआ है। तो गाइस जी म्यूजिक कंपनी का म्यूजिक इसमें लगा हुआ था मेरे वीडियो पे यहाँ पे, तो उसी ने ये मुझे कॉपीराइट क्लेम यहाँ पे दिया हुआ है। तो गाइस सिंपली से आप वीडियो पब्लिश करने से पहले यहाँ पे आपको यूट्यूब बता देगा कि आपके वीडियो पे कॉपीराइट सामग्री है, आप इसे अपलोड ना करेंगे। अगर फिर भी अपलोड करना चाहें तो कर सकते हैं। क्या होगा कि फिर copyright strike आ सकती है आपके वीडियो पे। और सिंपली इस गाइस देख सकते हैं यहाँ पे अभी कुछ भी वीडियो मैंने पब्लिश नहीं किया, मैं चाहूँ तो अब इसे यहाँ से कट कर दूंगा, वीडियो अपलोड करूँगा ही नहीं। तो सिंपली जैसे मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आता है विजिबिलिटी का, यहाँ पे आप प्राइवेट में इसे कर सकते हैं, अनलिस्टेड पब्लिक। तो गाइस क्या है सिंपली जैसे कॉपीराइट क्लेम का आ जाता है तो आप वीडियो अपना अपलोड नहीं करेंगे, वो कॉपीराइट सामग्री को हटा देंगे, यहाँ से चेक करके आप उसे हटा देंगे कि आपके वीडियो पे कितनी कॉपीराइट सामग्री है, किस चीज़ पे आए, किसने दिया है, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे वीडियो अपलोड करने से पहले ही मिल जाएगी। तो गाइस इससे क्या फ़ायदा होगा कि आपके वीडियो पे copyright strike नहीं आएगी कभी भी। तो गाइस आपसे एक रिक्वेस्ट यही करना चाहेंगे, आप जब भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पे तो आप डायरेक्टली यूट्यूब से मत अपलोड करिएगा, क्योंकि डायरेक्टली जब आप यूट्यूब से अपलोड करते हो तो ये ऑप्शन वहाँ पे नहीं आता। तो गाइस सिंपली से आप क्रोम से अपलोड करिए, क्रोम पे काफ़ी फीचर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। सो गाइस इस वीडियो में मैंने आपको यही बताना चाहता था कि आप वीडियो अपलोड करने से पहले ही copyright strike और कॉपीराइट क्लेम को देख सकते हैं यहाँ पे। सो गाइस आपको ये हेल्पफुल वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए कमेंट करके। और गाइस अभी तक आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सो गाइस प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं एक नया यूट्यूबर हूँ। सो गाइस प्लीज़ यार थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिएगा। सो गाइस मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।